नमस्कार, आज हम हिंदी भाषा की आठवीं कक्षा की पाठ्य पुस्तक अभ्यास सागर के पाठ बारह, पौधे के पंख के आओ दोहराएँ से संबंधित प्रश्न करेंगे। पिछली वीडियो में हम इसी पाठ के पाँच प्रश्न कर चुके हैं, जो कि निपात व अपठित गद्यांश पर आधारित थे। यदि किसी बच्चे ने वह वीडियो नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उस वीडियो को देख लें। अब हमारा अगला प्रश्न है, आओ दोहराएँ से संबंधित हमारा छठा प्रश्न। निम्नलिखित समस्त पदों का विग्रह कीजिए तथा समास का नाम लिखिए। ये हमें समस्त पद दिए गए हैं, हमें इनका विग्रह करके उस समास का नाम लिखना है। हम अपने पिछले पाठ में समास के विषय में पढ़ चुके हैं, तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उस वीडियो को पहले देख लें, तभी आपको ये प्रश्न जो है अच्छे से समझ में आएँगे। समस्त पद दिया गया है सत्याग्रह, तो इसका विग्रह करेंगे तो क्या आएगा? सत्य के लिए आग्रह, और ये तत्पुरुष समास का उदाहरण है। चतुर्मुख, चतुर्मुख यानी चार मुखों का समूह। अब आपको पता है जिसमें पहला शब्द, पहला जो शब्द है वो संख्यावाची विशेषण हो तो वहाँ पर क्या होगा? द्विगु समास होगा। तो चतुर्मुख का क्या बना? चार मुखों का समूह, द्विगु समास। अगला है जल धारा, जल की धारा, ये है तत्पुरुष समास। ठीक है, तत्पुरुष समास में उत्तर पद क्या होता है? प्रधान होता है, और इसमें जो कारक की विभक्तियाँ होती हैं उनका लोप हो जाता है, समस्त पद में उनका लोप हो जाता है। नवरात्र, नौ रातों का समूह। अब इसमें पहला पद जो है संख्यावाची है, विशेषण का उदाहरण है, तो द्विगु समास होएगा। ठीक है, राजा रंक, राजा और रंक, द्वंद्व समास। इसमें क्या होता है? इसमें दोनों पद, पूर्व पद और उत्तर पद, पहला होता है पूर्व पद और दूसरा होता है उत्तर पद, दोनों पद प्रधान होते हैं, तो वहाँ पर क्या होता है? द्वंद्व समास। ठीक है, और इसमें इसकी पहचान आप कैसे कर सकते हैं? इसमें क्या होता है? दोनों पदों के बीच में योजक चिन्ह लगा होता है, और जब हम इसका विग्रह करते हैं तो हम और या फिर या शब्द जोड़ देते हैं उनके मध्य में। राजा रंक, राजा और रंक, द्वंद्व समास। अगला देखिए जल थल, जल और थल, ये भी द्वंद्व समास।
अब सातवां प्रश्न, निम्नलिखित विग्रहों के समस्त पद बनाकर समास का नाम लिखिए। अब हमें विग्रह दिया गया है, विग्रह रूप दिया गया है, हमें उसे समस्त पद बनाकर उस समास का नाम लिखना है। पहला देखते हैं विग्रह, सौ अब्दों या वर्षों का समूह। अब्द का अर्थ होता है वर्ष, तो सौ वर्षों का समूह क्या होता है? शताब्दी होता है, है ना। तो कौन सा उदाहरण है ये? द्विगु समास का उदाहरण है, क्योंकि ये संख्यावाची विशेषण है। गंगा और यमुना, अब गंगा और यमुना, जहां पर और या फिर या शब्द जुड़ जाए मध्य में तो वहां पर क्या होगा? द्वंद्व समास होगा, है ना। और इसको हम समस्त पद में कैसे लिखेंगे? इस और के स्थान पर योजक चिन्ह लगाकर गंगा यमुना। गुण से युक्त, गुण से युक्त यानी कि गुण युक्त। अब ये कारक की विभक्ति है, विभक्ति चिन्ह, है ना। तो कौन सा उदाहरण है ये? तत्पुरुष समास का। तीन फलों का समाहार या समूह, ठीक है। अब ये संख्यावाची विशेषण है यानी कि द्विगु समास का उदाहरण, और तीन फलों का समाहार यानी कि त्रिफला। शरण में आगत, अब ये कारक चिन्ह है, कारक चिन्ह है, ठीक है। तो ये तत्पुरुष समास का उदाहरण है और इसका समस्त पद क्या बनेगा? शरणागत। पूर्व और पश्चिम, अब ये और आ गया यहाँ पे, तो आपको पता है और के स्थान पर हम योजक चिन्ह लगाएंगे और ये द्वंद्व समास का उदाहरण है, पूर्व पश्चिम द्वंद्व समास। नीचे दिए गए शब्दों में से उपसर्ग व मूल शब्द अलग करके लिखिए। संपत्ति, शब्द है संपत्ति। अब उपसर्ग आपको पता है शब्द के आरंभ में, किसी भी मूल शब्द के आरंभ में लगकर जो नया शब्द बनता है उसे हम क्या कहते हैं? उपसर्ग कहते हैं, ठीक है। जैसे संपत्ति, तो इसमें उपसर्ग क्या है? सम, और मूल शब्द क्या है? पत्ति। अतिशय, अतिशय में अति क्या है? ये है उपसर्ग, और शय क्या है? मूल शब्द। प्रतिकूल, प्रतिकूल में प्रति क्या है? उपसर्ग जुड़ा हुआ है आरंभ में, और कूल क्या है? मूल शब्द है। सुकन्या, अब कन्या क्या है? एक मूल शब्द है और उसके आरंभ में सु उपसर्ग लगा हुआ है। अनुग्रह, अनु, ये क्या है? उपसर्ग। और ग्रह क्या है? वो है मूल शब्द। ठीक है? तो इस तरह से शब्द में से हमें उपसर्ग और मूल शब्द को अलग अलग करना था। और यदि इन दोनों को जोड़ दिया जाए, संपत्ति यानी संपत्ति, अति धन क्षय अतिशय, प्रति धन कूल प्रतिकूल, सु धन कन्या सुकन्या, अनु धन ग्रह अनुग्रह। प्रश्न नौ, नीचे दिए गए शब्दों में प्रत्यय लगाकर रिक्त स्थान भरिए। अभी हमने ये उपसर्ग से संबंधित प्रश्न किया था। अब है प्रत्यय, जो किसी मूल शब्द के अंत में लगते हैं। उपसर्ग जो है प्रारंभ में लगते थे, शुरू में लगते थे, लेकिन प्रत्यय जो है वो किसी भी मूल शब्द के अंत में लगकर नया शब्द बनाते हैं, तो उन्हें हम प्रत्यय कहते हैं। ठीक है, जैसे राजू बहुत डैश है, अब ये बल दिया गया है तो हमें बल के अंत में, बल एक मूल शब्द है, उसके अंत में हमें एक प्रत्यय जोड़ना है और फिर हमें वो यहाँ पर लिखना है। तो बल, बल से हमने, बल के आगे हमने अंत में वान प्रत्यय लगा दिया, तो क्या बना? राजू बहुत बलवान है। अगला वाक्य है, रमेश की आवाज़ में डैश है, मधुर। मधुर के अंत में क्या लगा दिया? ता। ता प्रत्यय जोड़ने से क्या बन गया? मधुरता। रमेश की आवाज़ में मधुरता है। प्रतिमा के घर की डैश देखकर आनंद आ गया, सजा, और इसमें हमने वट लगा दिया, आवट, तो क्या बन गया? सजावट। ईश्वर बहुत डैश है, दया। अब हमने प्रत्यय जोड़ दिया इसमें, तो क्या बन गया? दयालु, दया से दयालु। मुझे चलते चलते डैश होने लगी, घबरा। अब ये घबरा में हमने आहट, आहट प्रत्यय जोड़ दिया, तो क्या बन गया? घबराहट, कि मुझे चलते चलते घबराहट होने लगी। ज़्यादा काम करने से डैश हो रही है, थक। तो थक में हमने आवट, आवट प्रत्यय जोड़ दिया, तो क्या बन गया? थकावट, कि ज़्यादा काम करने से थकावट हो रही है। ईश्वर बहुत डैश है, दया का, दया में हमने आलू प्रत्यय जोड़ दिया, तो क्या बन गया? दयालु। बल में बलवान प्रत्यय, मधुर में ता प्रत्यय, सजावट में आवट, दयालु में आलू, घबराहट में आहट और थकावट में आवट। ठीक है, तो ये सभी क्या हैं? प्रत्यय के उदाहरण। अब आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।
नीचे दिए गए शब्दों से भाववाचक संज्ञा बनाकर लिखिए। मिलना, मिलना से भाववाचक संज्ञा हमें बनानी है। मिलन, मिलना से क्या बनेगी भाववाचक संज्ञा? मिलन। देव, देवत। चढ़ना, चढ़ाई। प्रसन्न, प्रसन्नता। युवक, यौवन। चिकना, चिकनाई या चिकनाहट भी बन सकती है भाववाचक संज्ञा। निम्नलिखित मुहावरों का वाक्य में प्रयोग करते हुए अर्थ बताइए। नाक में दम करना, यानी अर्थ क्या हुआ इसका? बहुत तंग करना या परेशान करना। चूहों ने मेरे नाक में दम कर रखा है। चेहरे पर हवाइयाँ उड़ना, अर्थ क्या होगा? डर जाना या घबरा जाना। सांप को देखकर मोहन के चेहरे की हवाइयाँ उड़ गई। आसमान सिर पर उठाना, अर्थ है बहुत शोर करना। कक्षा में अध्यापक की अनुपस्थिति में बच्चों ने आसमान सिर पर उठा लिया। कहते हैं ना, जैसे टीचर्स कहते हैं ना कि क्या तुमने आसमान सिर पर उठा रखा है, यानी बहुत शोर कर रहे हैं बच्चे, है ना। तो ये आसमान सिर पर उठाना, बहुत शोर करना। अगला प्रश्न है हमारा, अपने जीवन का कोई भी अनुभव डायरी के रूप में लिखिए। यहाँ पे आपने अपने जीवन का कोई भी ऐसा अनुभव डायरी के रूप में लिखना है। जैसे इसका प्रारूप मैं आपको बता देती हूँ आपको किस तरह से लिखना है, फिर आपको उसी तरह से अपना अनुभव लिखना है यहाँ पर, ठीक है। जैसे आपने दिनांक लिखी, जिस भी दिन का आप वो लिख रहे हैं अनुभव, जैसे कि 15 अगस्त 2020 शनिवार रात्रि 8 बजे, जिस भी समय आप लिख रहे हैं तो आप वो समय यहाँ पर लिख सकते हैं। प्रिय डायरी, आज मैं डायरी के माध्यम से अपने जीवन की एक रोमांचक यात्रा का अनुभव लिख रहा हूँ। पिछले वर्ष मैं अपने विद्यालय की ओर से गर्मी की छुट्टियों में सेमिनार के लिए शिमला गया था। यह मेरे जीवन का पहला अनुभव था जब मैं अपने सहपाठियों के साथ गया था। वहाँ हम तंबू लगाकर रहते थे। मैंने पहली बार उस सेमिनार के दौरान रस्सियों की सहायता से पहाड़ की चढ़ाई की। वहाँ हमें प्रकृति का एक अनोखा सौंदर्य देखने को मिला।
कि वहाँ जो, वहाँ की जो सुंदरता है देखने योग्य थी। वहाँ हम कई जगह घूमने गए। हम सभी छात्रों ने बहुत मज़े किए। तीन दिनों का सेमिनार पूर्ण होते ही हम सभी अगले दिन स्कूल बस में बैठकर वापस घर लौट आए। यह यात्रा मेरे जीवन की एक यादगार यात्रा थी, यानी कभी ना भुला पाने वाली यात्रा या कभी ना भूल पाने वाली यात्रा। तो यहाँ पर आपने अपना नाम लिख देना है, ठीक है? तो मैंने आपको ये प्रारूप बता दिया कि आपने किस तरह से अपना अनुभव डायरी के रूप में लिखना है, तो आप इसे स्वयं लिखिएगा। तो बच्चों, ये था पाठ बारह, पौधे के पंख के व्याकरण से संबंधित प्रश्न, जिसमें हमने निपात, अपठित गद्यांश और आओ दोहराएँ से संबंधित प्रश्न किए। आशा करती हूँ आपको सभी प्रश्न अच्छे से समझ में आ गए होंगे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।